जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। history की क्लास के अंदर आपका स्वागत है। पिछली वीडियो क्लास के अंदर हमने हड़प्पा सभ्यता के दौरान शिल्प उत्पादन के कौन से कार्य हुए और किस प्रकार से हुए उनके बारे में जान लिया। भी किस प्रकार से जो कच्चा माल जैसे मिट्टी है, पत्थर है, धातुएं हैं, उनका इस्तेमाल करके वो नई नई चीजें हैं वो बनाते थे। वहीं से अपनी बात को अब आगे बढ़ाते हैं भी वो जो कच्चा माल शिल्प उत्पादन में काम आता था वो कहां से प्राप्त होता था, क्या वो उसी क्षेत्र में था या फिर किसी दूसरे क्षेत्र से या किसी दूसरे देश से मंगवाया जाता था। तो वहीं से अपनी बात है वो स्टार्ट करेंगे और आज का अपना टॉपिक है शिल्प उत्पादन के लिए कच्चा माल प्राप्त करने संबंधी हड़प्पा टाइम की क्या पॉलिसियां थी, नीतियां थी। अब देखिए वहां मिट्टी की बनी हुई चीजें भी मिली है, तो ये हो गया अभी शायद वो स्थानीय लेवल पर बना ली होगी या वहीं पर मिल गई होगी वो चीजें। जब कीमती पत्थरों की या धातुओं की बात आती है तो ये भी संभावना है भी शायद ये चीजें वो अपने ही देश से यानी हड़प्पा और हड़प्पा के आसपास का जो इलाका है वहां से मंगवा लेते होंगे या फिर किसी दूसरे देश से मंगवा लेते थे। अब इसका मतलब वो व्यापार करते होंगे और अगर व्यापार करते थे तो किसकी सहायता से करते थे? तो इतिहासकारों ने देखा भैया यहां पर तो मिट्टी की बनी हुई बैलगाड़ी है वो दिखाई दे रही है, तो इसका मतलब ये हो गया भी वो व्यापार के लिए इसका इस्तेमाल करते होंगे। और सीधी सी बात है वो परिवहन किसके माध्यम से हो गया, फिर सड़क मार्ग यानी स्थल मार्ग से वो परिवहन का सारा काम होता था। और साथ में यह भी संभावना व्यक्त की गई है क्योंकि कुछ क्षेत्र समुद्र तट के पास है, नदियों के किनारे हैं, तो हो सकता है समुद्री व्यापार भी उस टाइम होता होगा। अब यहां पर दो तथ्य आपके सामने क्लियर होते हैं। हड़प्पा ने अपना जो इलाका है जिसके विस्तार को हमने जान लिया है, वहां पर शिल्प उत्पादन के लिए, व्यापार के लिए क्या किया और वहां से बाहर अपने आसपास का, अपने ही देश का जो अन्य इलाका है, भारतीय उपमहाद्वीप का जो इलाका है, उसके साथ व्यापारिक संबंध किस प्रकार से स्थापित किए। और तीसरी बात पढ़ेंगे दूसरी दुनिया की यानी दूर स्थित देशों के साथ उसके व्यापारिक संबंध क्या थे। तो सबसे पहले उपमहाद्वीप और उसके आगे से आने वाला माल, यानी देश के अंदर ही बात हो रही है, खुद हड़प्पा स्टेट की और हड़प्पा के आसपास के एरियाज की। और यहां पर शिल्प उत्पादन के लिए कच्चा माल प्राप्त करने के दो तरीके थे।
एक तो जहां कच्चा माल मिल जाता था वहीं पर उसके आसपास ही बस्तियां बसा दी जाती थी, और दूसरा तरीका था भी पड़ोसी क्षेत्रों में अभियान भेजे जाते थे, यानी व्यापार के लिए लोगों को वहां भेजा जाता था। अब एक एक करके पहले भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर व्यापार किस प्रकार से होता था, कैसे बस्तियां स्थापित की, उसकी बात कर लेते हैं। तो एक दो नाम देखिए, नागेश्वर और बालाकोट, हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं। यहां पर शंख है वो आसानी से मिल जाते हैं, इसलिए इन दोनों जगह के ऊपर बस्तियां हैं वो स्थापित कर दी। दोनों ही अरब सागर के नजदीक यानी समुद्र तट के ऊपर स्थित है ये जगह। और अफगानिस्तान में सोरतु घई की बात करें तो वहां पर कीमती नीले रंग के पत्थर हैं, वो लाजवर्द मणि है, वो मिलती है। तो इसलिए इस शोरतु घई की स्थापना भी शायद इसी उद्देश्य से वहीं पर कर दी होगी। तीसरी बात आती है लोथल को लेकर। तो लोथल के अंदर कार्निलियन पत्थर, ये रहा गुजरात के अंदर लोथल, यहां कार्निलियन पत्थर मिल जाता था, इसलिए इस बस्ती की स्थापना हो गई होगी। इसी प्रकार से यहां दक्षिणी राजस्थान और उत्तरी गुजरात की कुछ छोटी-छोटी बस्तियों की अगर हम बात करें इस क्षेत्र के अंदर, तो वहां पर है वो सेल खड़ी पत्थर है वो आसानी से मिल जाता था, तो वहां पर भी बस्तियां स्थापित हो गई। और इसी प्रकार जो अलग-अलग एरिया के अंदर जो बस्तियां बसाने का जो एक उद्देश्य व्यापार को स्थापित करना भी था, भी अच्छे से प्रोडक्शन है, एक तरीके से ये समझिए भी उद्योगों की स्थापना शायद उस टाइम हो रही होगी। अब बात करें आगे भी और क्या-क्या चीजें हमें क्लियर होती है। भी अलग-अलग कारणों से बस्तियां विशेष स्थानों के ऊपर विशेष आवश्यकता के लिए स्थापित हो गई। कच्चे माल और तैयार माल के स्थल परिवहन के जो महत्वपूर्ण साधन थे वो बैलगाड़ियां थी, इनका जिक्र हो गया। और नदी मार्ग और तटीय मार्गों का भी शायद व्यापार के अंदर इन रास्तों का इस्तेमाल होता होगा। अब बात करें हड़प्पा जो स्टेट थी, एरियाज था, उनके पड़ोसी जो स्टेट्स या और भी तो एरिया डेवलप रहा होगा उस टाइम, वहां से किस प्रकार से ये व्यापार है वो करते होंगे। तो एक तो देखिए हड़प्पावासी है ये तांबा प्राप्त करने के लिए राजस्थान के खेतड़ी क्षेत्र में जाते थे। वर्तमान में राजस्थान के झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के अंदर खेतड़ी जगह है जो तांबे के लिए प्रसिद्ध है। और सोना प्राप्त करने के लिए ये दक्षिणी भारत के अंदर जाते होंगे। तो तांबा प्राप्त करने के लिए तो खेतड़ी चले जाते उत्तरी की तरफ, और या इधर आप समझ लें भी पूर्वी साइड की तरफ आगे, और दक्षिणी भारत यानी कर्नाटक साइड से सोना प्राप्त करने के लिए ये जाते होंगे। अब यहां एक खेतड़ी का जिक्र आया है, राजस्थान का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं क्योंकि कुछ खासियत यहां अलग से दिखाई दी है।
खेतड़ी क्षेत्र में मिले सबूतों को इतिहासकारों ने नाम दिया है गणेश्वर जोधपुरा संस्कृति। तो गणेश्वर जोधपुरा संस्कृति है वो इतिहासकारों ने किस क्षेत्र को कहा है? राजस्थान के खेतड़ी क्षेत्र के लिए ये शब्द यूज किया गया है। यानी हड़प्पा से कुछ थोड़ा सा अलग दिखाने की यहां कोशिश की जा रही है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो विशेष प्रकार के जो मृद भांड यानी मिट्टी के जो बर्तन मिले हैं वो हड़प्पाई जो मिट्टी के बर्तन हैं उनसे काफी कुछ भिन्नता है वो लिए हुए हैं। और यहां पर तांबे की वस्तुएं हैं वो बहुत ही बड़ी मात्रा के अंदर मिली है। तो ये तो हो गया भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर ही हड़प्पा स्टेट्स के व्यापार की बातें, यानी कच्चा माल प्राप्त करना या फिर तैयार माल है वो वहां जाकर इस क्षेत्र के अंदर बेचते होंगे। चलिए अब बात करें दूर स्थित जो एरियाज है, यानी भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर की तरफ अब सफर करते हैं। सीधी सी बात कहूं दूसरे देशों के साथ यानी विदेशी संबंधों की बात अब हम यहां करेंगे। तो हड़प्पावासी माल प्राप्त करने के लिए लंबी दूरी के संपर्क भी स्थापित करते थे। इसके भी हमें कई प्रमाण, कई उदाहरण हैं वो देखने को मिल रहे हैं। जैसे बात करें पहला एग्जाम्पल, अरब प्रायद्वीप के दक्षिणी पश्चिमी छोर पर स्थित है ओमान, वहां से तांबा लाया जाता था। एक तो तांबा अपने ही देश के अंदर तो कहां से लाते थे? खेतड़ी से ले आते थे। दूसरा तांबा कहां से प्राप्त करते थे? ओमान से प्राप्त करते थे। और रासायनिक विश्लेषण से यानी साइंटिफिक तरीके से इस बात की जांच की गई है कि ओमान का जो तांबा है और हड़प्पाई जो पुरा वस्तुएं, जो तांबे वाली जो वस्तुएं मिली है, उन दोनों में ही निकिल धातु एन आई निकिल धातु है उसके अंश मिले हैं। जब इसका मतलब दोनों का टाइम पीरियड तो सेम ही रहा होगा। इससे दोनों क्षेत्रों के अंदर, ओमान के अंदर और हड़प्पा जो क्षेत्र है उनके अंदर व्यापार, व्यापार की दृष्टि से संपर्क है वो स्थापित होने के संकेत मिलते हैं। तो अब ओमान कहाँ है? ये है अरब प्राय, अरब जो प्रायद्वीप है वो, और यहां पर नाम दिया गया है एक मगान। ध्यान रखिएगा ये मगान जो इसका यहां पुराना नाम है यही ओमान है, तो मगान ही ओमान है, ये ध्यान रख लीजिएगा अभी। और यहां पर दिलमुन का जिक्र आएगा आगे चल के, वो बहरीन द्वीप है यहां पर। और ये यहां पर अपना हड़प्पा क्षेत्र है, हड़प्पा सभ्यता है, और जिसमें एक बहुत ही प्यारा शब्द भी आपको देखने को मिल रहा है, मेलुहा। तो इसका मतलब इसे मेलुहा भी शायद कहा जाता होगा उस टाइम। तो थोड़े से उपनाम है, उनका भी आप गौर कर लीजिएगा। बार बार हम थोड़ा सा रिपीट करेंगे तो ये चीजें अपने आप ही माइंड के अंदर परमानेंट हो जाएगी, फिक्र मत कीजिएगा। तो तांबा कहां से प्राप्त कर लिया भाई? तांबा एक तो अपने देश में तो खेतड़ी से, और बाहरी से बात करें तो ओमान से, एक अरब कंट्रीज जो था वहां से प्राप्त कर लिया। चलिए अब आगे की तरफ रुख करते हैं और दूसरे देशों की तरफ। और ओमान के बारे में भी कुछ और जानकारी है अपने पास। ओमानी स्थलों से एक विशेष प्रकार का हड़पाई मर्तबान पात्र भी मिला है, ये देख लीजिए। ओमान से एक हड़पाई जो पात्र है, जो बर्तन है, वो वहां पर मिला है और इसके ऊपर काली मिट्टी की एक मोटी परत है वो चढ़ी हुई है, और शायद ऐसी मोटी परत है वो तरल पदार्थों के रिसाव को रोकने के लिए चढ़ाई जाती होगी भी, ताकि इसके अंदर जो भी लिक्विड भरा जाए वो लीकेज है वो नहीं हो। ध्यान रखिएगा इसकी शेप ये नीचे का हिस्सा है और ये शायद ऊपर का हिस्सा है वो रहा है। तो एक अनुमान है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग इसमें रखे सामान का ओमानी तांबे से विनिमय करते होंगे, एक्सचेंज करते होंगे। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग, इसका मतलब इसके अंदर जो भी सामान रखकर उनको दे देते थे और वहां से बदले में क्या प्राप्त कर लेते थे, तांबा है वो प्राप्त कर लेते थे। अब बात करते हैं दूसरे एरिए की। तो तीसरी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व के अंदर मेसोपोटामिया, एक नया नाम आ गया है ओमान के बाद मेसोपोटामिया। इसके जो लेख है वहां पर जो लिखित चीजें हमें मिली है उन लेखों में मगान, ये नाम आ गया अभी, मगान मतलब ओमान ही है वो। मगान क्षेत्र में तांबे के आगमन का उल्लेख मिलता है। ये बात अब कहां और क्लियर हो जाती है, मेसोपोटामिया के लेख से भी। यहां हड़प्पा की खोज हुई तब यहां के इतिहासकारों ने अनुमान व्यक्त किया, और जब मेसोपोटामिया के लेख पढ़े तो ऐसी जानकारी वहां से भी मिली, तो ये क्लियर हो गया भी तांबा है वो वहां से भी मंगवाया जाता था। और ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है कि मेसोपोटामिया के स्थानों से मिले तांबे में भी निकल के अंश मिलते हैं। यानी यहां बात करें, ये है मेसोपोटामिया वाला, ये जो पिंक कलर के अंदर जो इलाका दिया हुआ है ये मेसोपोटामिया क्षेत्र है। और आज के हिसाब से बात करें तो दजला और फरात जो नदियां इराक में बहती है उन दोनों के बीच का क्षेत्र रहा है मेसोपोटामिया। आज के हिसाब से बात करें तो वो सभ्यता खत्म हो गई थी और अब वहां पर एक कंट्री है नया इराक, उसकी बात हो गई। तो इराक के अंदर यानी मेसोपोटामिया में जो तांबा मिला है उसके अंदर भी निकिल मिला है, ओमान के अंदर जो तांबा मिला है उसके अंदर भी निकिल मिला है, और हड़प्पा क्षेत्र के अंदर जो तांबा मिला है उसके अंदर भी निकिल धातु मिली है। इसका मतलब सेम टाइम, सेम टाइम है भी, सेम टाइम की बातें हो रही है और इतिहासकारों को अपनी बात को पुष्टि है वो भी मिल रही है।
अब बात करते हैं आगे भी लंबी दूरी के कांटेक्ट की ओर संकेत करने वाले कुछ अन्य पुरातात्विक जो वस्तुएं हैं वो मोहरे हैं, बाट है, पासे और मनके हैं, वो भी मिले हैं। ये हमने हड़प्पा के शिल्प उत्पादन में इन चीजों के बारे में पढ़ा, भी यहाँ ये चीजें मिली है। तो हड़प्पा की ये चीजें इन क्षेत्रों के अंदर भी मिली है। ये अफगानिस्तान वाला इलाका हो गया, ये मेसोपोटामिया का, ये दिलमुन यानी बहरीन द्वीप हो गया, ये मगान क्षेत्र हो गया। तो यहां से भी ये चीजें प्राप्त हुई है। तो इसका मतलब इनके व्यापारिक लिंक तो आपस में रहे ही रहे हैं। उसके बाद में हड़प्पा सभ्यता की कुछ मोहरों के ऊपर एक जहाज और नाव के चित्र भी मिले हैं। कहां? जो हड़प्पा सभ्यता की मोहर मिली है, देखिएगा यहां पर, ये एक यहां पर इसके अंदर एक नाव दिखा रखी है, जहाज दिखा रखा है। तो इससे क्लियर हो रहा है ये चीज भी हड़प्पा सभ्यता की मोहरों पर ये चीज मिलना, इसका मतलब समुद्री मार्गों से व्यापार होता होगा, ये क्लियर हो रही है। तो इसका मतलब है भी ओमान, बहरीन या मेसोपोटामिया से ये समुद्री मार्ग से संपर्क स्थापित करते थे, क्योंकि मेसोपोटामिया के लेख है वो मेलुहा को नाविकों का देश कहते हैं। मेलुहा शब्द मेसोपोटामिया के लेख के अंदर हड़प्पा इलाके के लिए ही यूज हुआ है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो नाविकों का देश मेसोपोटामिया के लेख में किसे कहा गया है? वो मेलुहा यानी हड़प्पा के लिए ही यूज हुआ है। भी किस प्रकार से ये व्यापार है वो करते रहे होंगे। इसके बाद बात करें आगे, तो इस संदर्भ में ये बात भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि मेसोपोटामिया के लेखों से दिलमुन यानी बहरीन द्वीप, मगान यानी ओमान और मेलुआ यानी हड़प्पा क्षेत्र नामक जो स्थान है उनके संपर्क की सारी बातें क्लियर हो जाती है। और ये लेख मेलुआ से प्राप्त कई उत्पाद जो प्रोडक्ट है उनका उल्लेख भी करते हैं, जैसे कार्नेलियन पत्थर हो गया, लाजवर्द मणि होगी, तांबा, सोना या अलग-अलग प्रकार की जो लकड़ियां हैं उनके बारे में जानकारी हो जाती है। अब है मेलुहा के विषय के अंदर मेसोपोटामिया के अंदर एक मिथक चलता है। मिथक का मतलब होता है काल्पनिक कहानी चलती है। वो ये है, उन्होंने क्या कहा है हड़प्पा यानी मेलुहा को लेकर, क्या तुम्हारा पक्षी हाजा पक्षी हो। किसने कहा है? मेसोपोटामिया के लेख के अंदर लिखा हुआ है कि तुम्हारा पक्षी हाजा पक्षी हो और उसकी आवाज राजप्रसाद यानी महलों में सुनाई दे।
ये किसके लिए कहा है? मेसोपोटामिया के लेखों ने मेलुहा के लिए कहा है, हड़प्पा क्षेत्र के लिए कहा है, और इतिहासकारों में ज्यादातर इतिहासकारों ने कहा है यहां पर जिस हाजा पक्षी का उल्लेख है भी शायद ये पक्षी मोर होगा, मोर के साथ कंपैरिजन कर रहे होंगे। आप सबको पता है मोर पक्षियों का राजा कहलाता है। जब ये मोर पंख फैलाकर जब डांस करता है तो ऐसा प्रतीत होता है भी हीरों से जड़ा हुआ ये मुकुट है वो उसने पहन रखा है एक राजा की तरह। तो देखिएगा किस प्रकार से कंपैरिजन मिलता है। तो इसका मतलब ये इलाका उस टाइम काफी समृद्ध रहा होगा, व्यापारिक दृष्टि से भी ये बहुत समृद्ध है वो रहा होगा। इस प्रकार का कम जो बातें हैं, जो काल्पनिक कहानियां हैं, वो मेसोपोटामिया के लेखों के अंदर हमें मिलती है। मोर के ऊपर कलंगी, उस जैसे राजा के ऊपर सर के ऊपर जो मुकुट पहना जाता है वैसी ही प्रतीत होती है। चलिएगा आगे की कहानी को जानते हैं। और मेसोपोटामिया की एक विशिष्ट बेलनाकार मोहर से बना कुबड़दार वृषभ का जो चित्र है वो भी सिंधु क्षेत्र से लिया गया प्रतीत होता है। आप देखिएगा इधर मेसोपोटामिया के अंदर एक बेलनाकार ये मोहर है वो मिली हुई है, जिसके अंदर ये एक कुबड़ वाला वृषभ है, एक जानवर है, उसके जो चित्र है वो यहां पर बना हुआ है। तो ऐसा प्रतीत हो रहा है अभी ये जो सिस्टम इन्होंने अपनी मोहर पे बनाया है शायद हड़प्पा सभ्यता क्षेत्र से ही ये लिया होगा, वहां से इन्होंने उनकी बातें हैं वो चुरा कर अपने यहां भी लागू कर ली होगी। अब बात करें बहरीन दिलमुन की, तो यहां से मिले हैं गोलाकार फारस की खाड़ी प्रकार की मोहर मिली है। ये देखिएगा, ये है, इधर आप देखेंगे दिलमुन, दिलमुन यानी बहरीन द्वीप की बात होगी। यहां पर ये फारस की खाड़ी के आकार की एक मोहर है वो मिली हुई है, जो कि हड़प्पा से मिलती जुलती सी दिखाई दे रही है। तो इसमें हड़प्पा वाले चित्र ही हमें वही जानवर का चित्र, वही जो यहाँ लिपि सी, जो मछलियां सी जो बनी हुई दिखती है, जो कि उनकी कोई लिपि है जो हम अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं, ये चीज देखने को मिलती है। और यहाँ बहरीन यानी दिलमुन के अंदर जो स्थानीय बाट है वो भी हड़प्पाई मानक का अनुसरण करते थे। यहाँ पर जो बाट मिले हैं किसी चीज को तोलने के लिए, वजन करने के लिए, उनका जो स्टैंडर्ड है बनाने का वो भी हड़प्पा क्षेत्र से मिलता जुलता ही है।
इसके साथ साथ हड़प्पा सभ्यता में जो मोहरें और मुद्रांकन का जो प्रयोग है वो लंबी दूरी के संपर्कों को, कॉन्टैक्ट को सुविधाजनक बनाने के लिए भी होता होगा। भी अलग-अलग जगह हड़प्पा सभ्यता की जो मोहरें हैं वो मिली है और साथ में ऐसी चीजें मिली हैं जिनके ऊपर सील लगी हुई है, मोहर का जो ठप्पा है वो लगा हुआ है, तो इसका मतलब दूर-दूर क्षेत्रों तक इनके रिलेशन हैं वो रहे होंगे। तो ये चीज क्लियर हो जाती है आपके। तो अब बात करते हैं आगे, और अगला टॉपिक है अब शिल्प के क्षेत्र के अंतर्गत यानी व्यापार के संबंधों के बाद अब बात करते हैं हड़प्पा क्षेत्र के टाइम में मिली मोहरें और उनके मुद्रांकन के बारे में। याद कीजिएगा जब हमने फर्स्ट क्लास इसकी ली थी तो स्टार्ट किया था हड़प्पा की इसी मोहर के साथ हमने ये चीज स्टार्ट की थी। वापस ये डिटेल के अंदर अब यहां आ जाती है, उसके बारे में फटाफट है वो चीजें रिवाइज कर लेते हैं। भी मोहरें हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है। ये सेल खड़ी पत्थर से बनाई गई है और इस पर प्राय जानवरों के चित्र मिलते हैं। ये जानवरों के चित्र यहां पर देखने को मिल रहे हैं और एक ऐसी लिपि के चिन्ह यहां पर खुदे हुए हैं जिसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। और मोहरों पर बना जानवर का जो चित्र है वो ये बताता है भी अनपढ़ लोगों को इस मोहर की सही वैल्यू पता चल जाए, इसके लिए शायद ये जानवरों के चित्र बनाते होंगे। ये यहाँ पर कुछ लिपिबद्ध किया गया है, कुछ अक्षर लिखे हैं लेकिन उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सकता है। तो सीधी सी बात है, ये क्लियर हो चुका है भी हड़प्पाई लिपि से हमें प्राचीन सभ्यता को जानने में कोई मदद नहीं मिल पाई है, क्योंकि समझ ही नहीं पाए अभी तक। तो इसलिए ये एक रहस्य बना हुआ है, इसलिए कहा जाता है हड़प्पा लिपि एक रहस्यमयी लिपि है जिसे अभी तक नहीं पढ़ा जा सकता है। ये ये एक प्यारा प्रश्न भी बन जाता है एग्जाम की दृष्टि से भी, हड़प्पा लिपि एक रहस्यमय लिपि थी या फिर हड़प्पा लिपि की प्रमुख विशेषताएं हैं, बताइए। तो हड़प्पा लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, इसलिए इसे रहस्यमय लिपि कहा जाता है। इस कारण से इस सभ्यता की अधिक जानकारी नहीं मिलती है। एक तो भाई ये खासियत ही हो गई, भले ही ये नेगेटिव हो। और हड़प्पा क्षेत्र से एक सूचना पट भी मिला है जिसके ऊपर इस प्रकार के संकेत हैं वो देखने को मिलते हैं। ये एक सूचना पट मिला है भाई उस टाइम का। तो इसके अंदर ये चिन्ह, अब देखिए अपने वो कह कह गए ए एन आर की तरह तो है नहीं, अलग ही प्रकार के चिन्हों का इस्तेमाल किया है, इसलिए अभी तक समझ नहीं पाए हैं। और शायद कभी आप में से कोई कुछ करिश्मा कर दे, कुछ इस प्रकार का नॉलेज अर्जित कर लें भी, आप इस लिपि को पढ़ लें।
और दूसरी बात है, ये लिपि है वो वर्णमालीय नहीं थी, वर्णमाला की तरह यानी स्वर और व्यंजन की तरह नहीं लगती है, क्योंकि ये एक चित्रात्मक लिपि जैसी, क्योंकि इसमें चित्र से चित्र से बने हुए हैं। यहाँ और भी ये हड़प्पाई जो लिपि है आप देख पा रहे हो, इनके ऊपर अलग-अलग ये डिजाइन से बने हुए हैं यहाँ पर। इसका मतलब ये चित्रात्मक लिपि है वो रही है। और इसमें और इसमें चिन्हों की संख्या है वो कहीं-कहीं पर तो बहुत अधिक मिलती है, और 375 से 400 के बीच अब तक चिन्हों की पहचान है वो कर ली गई है। समझ नहीं पाए लेकिन हाँ ठीक है, ये चिन्ह लगे हुए हैं। और इस सभ्यता के सबसे लंबा जो अभिलेख मिला है उसके अंदर 26 चिन्ह मिले हैं। अब चिन्ह कहाँ कहाँ मिले आपको पता है, जो मोहर है उसके ऊपर हमें कुछ चिन्ह मिले हैं, कुछ बर्तनों के ऊपर मिले हैं, आभूषणों के ऊपर हैं, वो चिन्ह है वो देखने को मिलते हैं। वहीं से इतिहासकार इनको कुछ परखने की कोशिश कर रहे हैं। और तीसरी बात आती है भी ये लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। दाईं से बाईं, ये साइड है दाईं और ये साइड है बाईं, जबकि हम हिंदी वर्णमाला कैसे लिखते हैं, हम बाएँ से दाएँ की तरफ लिखते हैं, और उर्दू आपको पता है वो दाएँ से बाएँ की तरफ लिखी जाती है। तो सेम टू सेम शायद उर्दू की तरह ही इस साइड से ये लिखना स्टार्ट करते होंगे और इस साइड में ये बाईं साइड में जाते होंगे। अब आप ये भी सोच सकते हो ये कैसे पता चलता है भी ये दाएँ से बाएँ लिखी जाती होगी। याद कीजिएगा जब आप अपनी कॉपी में लाइनबद्ध कुछ चीजें लिखते हो तो शुरू में तो बड़ी खुली खुली सी लिखते हो, लेकिन आपको लगता है इस लाइन में वो क्लियर करना है मुझे, तो पूर्ण विराम लगाना है, तो लास्ट में अक्षरों के बीच क्या कर देते हो, गैप कम कर देते हो ना। तो कुछ इसी हाइपोथेसिस का इस्तेमाल है वो इतिहासकारों ने यहां किया है, क्योंकि कुछ मोहरों पर दाईं ओर अधिक अंतराल है और बाईं ओर कम है। इससे लगता है कि इसे दाईं ओर से लिखना शुरू किया और बाद में बाईं ओर स्थान है वो कम पड़ गया था। और इस लिपि की जो लिखावट है वो बहुत सी वस्तुओं के ऊपर मिलती है, और ये भी संभव है भी नष्ट हो गई जो वस्तुएँ हैं उनके ऊपर भी कुछ लिखा होगा जो आज हमें नहीं मिल पा रही है। इसका अर्थ ये लगाया जा सकता है कि उस टाइम लिटरेसी अच्छी थी, उस टाइम जो भाषा चलती थी, जो लैंग्वेज चलती थी, वो लोगों को समझ में आती थी। और हड़प्पा मोहरों पर बना एक चित्र है वो अनपढ़ लोगों के संकेत के रूप में इसका अर्थ बताता है, जो जानवरों के चित्र वगैरह जो इस पर बने हुए हैं, तो जो कोई पढ़ा लिखा नहीं था वो भी उस मुद्रा को अच्छे से समझ जाता था। और हड़प्पा मोहरों पर एक पंक्ति में कुछ लिखा है जो शायद मालिक के नाम और पद को बताता होगा। जैसे ये एक हड़प्पा मोहर है, यहाँ पर ये कुछ लिखा हुआ है, तो हो सकता है उस टाइम वहाँ का जो शासक रहा उसका नाम या उसकी टाइम पीरियड के बारे में कुछ चीजें हैं वो इसके अंदर लिखी गई होगी। ये बातें यहाँ क्लियर होती है। तो ये छह पॉइंट अब तक हमने पढ़ लिए किसके, हड़प्पाई लिपि जो एक रहस्यमय लिपि है उसकी विशेषताओं की। अब बात करते हैं मोहरों और मुद्रांकनों का प्रयोग करते थे।
मोहर आप समझते हो, सील। जैसे आप कोई चीज अटेस्टेड करवाते हो तो टीचर आजकल क्या करता है, या कोई भी जो राजपत्रित अधिकारी होता है, आरईएस जो होता है, वो अपनी मोहर रखता है और एक पैड होती है, स्टैम्प पैड, उसके ऊपर लगाया और आपके कागज के ऊपर मारकर साइन कर देता है। तो वो जो सील यानी जो मुद्रा है उसका अंकन उस कागज के ऊपर हो जाता है, तो वो मुद्रांकन हो गया। भी मुद्रा वहां पर अंकित कर दी, फिर अपने साइन है, डेट वगैरह लगा देता है। तो लंबी दूरी के संपर्कों को सुविधाजनक बनाने के लिए यह काम होता था। और मोहर की छाप को ही मुहरबंदी, जो मुद्रांकन है वो मुहरबंदी, मोहर की जो छाप लग गई उसे आप मुहरबंदी कहो या मुद्रांकन कहो, एक ही बात है। उदाहरण के लिए जब सामान से भरा एक थैला एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता था तो उसका मुंह रस्सी से बांध दिया जाता था और फिर रस्सी की जहां गांठ पड़ती थी उस गांठ के ऊपर थोड़ी गिल्ली मिट्टी जो अच्छी क्वालिटी की हो वो उसके ऊपर लगा दी जाती थी और उसके ऊपर एक या एक से अधिक मोहर से उसको दबा दिया जाता था, जिससे मिट्टी पर मोहर की छाप है वो पड़ जाती थी। जैसे आप देखेंगे एक मोहर, एक मुद्रांकन का दृश्य आपकी पाठ्य पुस्तक में दिया है, तो इसके ऊपर एक ठप्पा ये रहा, एक ये रहा और एक कुछ आधा है वो नीचे, तो तीन ठप्पे हैं वो इसके ऊपर दिखाई दे रहे हैं। तो जिस भी चीज के ऊपर ये लगाया था, अगर कोई कागज का सपोज कल्पना करें भी, जैसे कोई एक कागज है, जैसे ये आज का, ये तो आधुनिक डायग्राम है, ये एक लिफाफा है, ब्राउन लिफाफा, और इसके अंदर कोई महत्वपूर्ण चीज डाली होगी और इसको पैक करके चिपका के और उसके ऊपर ये सील है वो लगा दी। और अगर ये उखड़ी हुई मिलती है तो इसका मतलब रास्ते में किसी ने इसको खोल लिया है, वरना ये बंद का बंद। तो ये सुरक्षित माना जाता था। तो इसी प्रकार की जो माल भेजा जाता था कट्टों में डालकर, तो बांध कर अच्छे से उसके ऊपर गिल्ली मिट्टी लगा के और ठप्पा मार देते थे भी जो भी लेके जा रहे हैं रास्ते में कोई गड़बड़ नहीं कर दे। और यदि थैला अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचने से पहले ही अगर उसका जो मुहरबंदी है वो सही नहीं है तो इसका मतलब है भी उसके साथ छेड़खानी हुई है, और अगर मोहर बिल्कुल ठीक ठाक है तो इसका मतलब कोई छेड़खानी नहीं की गई है। और इस मुद्रांकन से भेजने वाले की पहचान का भी पता चलता था, साथ में भी ये किसने है वो भेजी है। इधर आप देख पा रहे हो ये अलग-अलग सील है, मुहरें हैं, वो दिखाई गई है, हड़प्पा टाइम की है ये सारी। तो इस प्रकार की चीजें हैं वो ठप्पा मारने के लिए यूज करते होंगे उस टाइम। हो गई ये बातें क्लियर। तो अब बात करते हैं आज के अंतिम टॉपिक के ऊपर, और वो है बाट प्रणाली, यानी उस टाइम किसी चीज को मापने तोलने के लिए कौन सा सिस्टम अपनाया जाता था। तो देखिए ये एक तराजू आपको देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार का एक तराजू ताकड़ी होती थी। ये डंडी लगी है, इसके ऊपर ये दो धागों से ये पलड़े लगे हुए हैं, एक तरफ सामान रखा हुआ है और एक तरफ है वो बाट। और यहाँ नीचे देखेंगे, और पहले भी अपने बहुत से बाट के ऊपर है जो वेट है उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है। तो अब ये जो मापने में जो बाट इस्तेमाल होते थे उस टाइम, उसके हमें क्या विशेषताएं, किन बातों की जानकारी होती है, अब उसकी बात कर लेते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता में विनिमय यानी एक्सचेंज के लिए, चीजों के आदान प्रदान के लिए बाटों की एक सूक्ष्म और परिशुद्ध एक्यूरेट प्रणाली है वो देखने को मिलती है। और बाट सामान्यतः चर्ट पत्थर से बनाए जाते थे। तो बाट किसके बनाए जाते थे? चर्ट पत्थर के बनाए जाते थे। और बाट आमतौर पर घनाकार क्यूबिक रूप में घन की आकृति लिए हुए हैं। आप देखेंगे ये सारे घनाकार हैं और उनके ऊपर किसी भी तरह के कोई भी निशान हैं वो भी नहीं लगे हुए होते थे। चौथी विशेषता की बात करें भी, इनका जो वेट का आइडिया कैसे रहता था भी ये हेवी चीजों को नापने के लिए ये है, छोटी चीजों को नापने के लिए ये है, तो इसको समझ लें। इन बाटों के निचले मानदंड द्विआधारी होते थे। द्विआधारी मतलब एक, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, डबल के अंदर इस प्रकार से एक एक कोई चीज सपोज ऐसे कर लो भी एक किलो, फिर दो किलो का बाट, फिर चार का, अपने हिसाब से समझ लें आप एक बार, एक किलो का, दो किलो का, चार किलो का, आठ किलो का, सोलह किलो का बाट हो गए। और ऊपरी जो मानदंड है वो दशमलव प्रणाली के अनुसार थे, पॉइंटों में, ऐसे समझ ले भी ग्रामों वाले थे। अब आप यहां एक कंफ्यूजन आपको हो सकता है भी ये बड़े वाले जो किलो वाले हैं आज के हिसाब से कंपैरिजन करके ताकि आपके याद रह जाए, वो तो बड़ी संख्या वाले हैं और ऊपरी मानदंड का। तो देखिए गणित के अंदर क्या है, बीच में सेंटर है, सेंटर जो है वहां पर शून्य है, शून्य से ऊपर जाते हैं तो पॉइंटों की बात होगी, पॉइंट एक, पॉइंट दो, पॉइंट तीन, और नीचे की तरफ जाते हैं तो एक, दो, तीन, चार। तो इसी हिसाब से निचले मानदंड है वो द्विआधारी और ऊपर वाले हैं वो हो गए अपने दशमलव प्रणाली के अनुसार। और छोटे बाटों का प्रयोग है वो आभूषण और मनकों को तोलने के लिए, जैसे आज सुनार के पास जाते हैं तो बहुत ही छोटे छोटे वेट, आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक आ गया वैसे, उनसे तोल के बता देता है। और धातु से बने तराजू के पलड़े भी है वो उस टाइम के मिले हैं जो आपने अभी यहाँ इस डायग्राम के अंदर समझा है। तो ये आज की हड़प्पा सभ्यता से जुड़ी हुई कुछ रोचक जानकारियां थी जिसमें हमने ये समझने की कोशिश की व्यापार है वो अपने एरिए में और बाहरी देशों के साथ किस प्रकार से होता होगा, उसके कुछ सबूतों साक्ष्यों के ऊपर विद उनकी लोकेशन, उनसे जुड़े हुए मानचित्र हैं उनकी सहायता से समझा। और बाद में हमने वहां पर जो मोहरे हैं और जो उनकी जो लिपि है और किसी चीज़ को तोलने के लिए जो वेट यूज होते थे उनके बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर ली है। उम्मीद करता हूं आपको आनंद आया होगा और हर चीज यहां क्लियर हो गई होगी। एक चीज ध्यान रखिएगा, याद करने की आवश्यकता नहीं है, बस चीजों को समझिए और इनसे बात कीजिएगा। अगर आप इनके साथ बेस्ट फ्रेंड की तरह, एक सच्चे दोस्त की तरह व्यवहार करेंगे तो सच्चा दोस्त हमेशा साथ देता है, धोखा नहीं देता, तो ये भी धोखा नहीं देगा। तो इसलिए कभी इन चीजों में मत पड़िएगा, याद करना है, काहे को याद करना है, दोस्ती निभानी है और दोस्त के साथ बात कीजिए और दोस्त के साथ की हुई बात कभी नहीं भूलते, ये मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। इस चैनल पर नए हो, अच्छा लगे तो जुड़िएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। इसी प्रकार से हम history और इसके साथ साथ पॉलिटिकल और ज्योग्राफी विषय का भी यहाँ पर आनंद है वो ले रहे हैं। फिर मिलते हैं इसी हड़प्पा सभ्यता की आगे की कहानी को लेकर। तब तक जय हिंद, जय भारत।